जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको चार इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दूंगा, जैसा कि आप पीछे बोर्ड पर देख रहे हैं, और इसी के रिगार्डिंग कुछ मैसेज हैं वो भी मैं आपको साइड में दिखाऊंगा, वो भी आप चेक करेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश करूंगा, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, जो कि वेलफेयर से रिलेटेड जो नई जानकारी है वो आपको दी जाती है इस चैनल के माध्यम से और आपको समझाया जाता है। pension से रिलेटेड जो प्रॉब्लम चलती है उनका भी सोल्यूशन किया जाता है। चलते हैं दोस्तों पहली इंफॉर्मेशन की तरफ। बजट से पहले पीएम मोदी जी से मांग, अंतिम वेतन का 67% बतौर pension मिले, टैक्स मुक्त हो pension, यानी ओल्ड pension स्कीम। दोस्तों जैसा आपको पता है 1 फरवरी से आपका अंतरिम बजट पेश होगा 24-25 के लिए। और दोस्तों उससे पहले पीएम मोदी जी से कुछ मांग रखी गई है, कुछ घोषणाएं पत्र दे रखे हैं। और दोस्तों ये है आपके फेवर के लिए कि जो आपको लास्ट बेसिक का 50% मिल रहा है pension पे, उसकी जगह 67% दिया जाए, और जो pension पे आपका टैक्स काटा जा रहा है वो टैक्स एग्जेम्प्ट हो, टैक्स में छूट प्रदान हो pension पर। लेकिन दोस्तों ये डिमांड रखी किसने है, ये पत्र दिए किसने है, किसने ये डिमांड रखी है? दोस्तों भारत पेंशनर समाज ने pension व्यवस्था में फिफ्थ सीपीसी को सहयोग देने वाली टाटा इकोनॉमिक कंसल्टेंसी सर्विस की सिफारिशें लागू करने की मांग करी है। यानी भारत पेंशनर समाज की जो संगठन है ये लगातार पेंशनर के फेवर में भारत सरकार को पत्र देते हैं। तो दोस्तों इसमें फिफ्थ सीपीसी को सहयोग देने वाली, यानी पांचवें पे कमीशन को सहयोग देने वाली, सपोर्ट करने वाली टाटा इकोनॉमिक कंसल्टेंसी सर्विस की सिफारिशें लागू करने की घोषणा करी है, ताकि pension पे पेंशनर को लाभ मिल पाए। और दोस्तों इसमें 50% लास्ट बेसिक का ना देके 67% pension देने का प्रावधान कहा गया है। और जो pension पे टैक्स लग रहा है वो टैक्स माफ हो, एग्जेम्प्ट हो पेंशनर के लिए। तो दोस्तों ये बजट से पहले इंफॉर्मेशन पहुंचाई गई है केंद्र सरकार के पास, आप मैसेज भी चेक कर सकते हैं। चलते हैं दूसरी इंफॉर्मेशन की तरफ। अयोध्या में रामलला प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को पूरे भारत में मनाई जाएगी। जैसा कि आप जानते हैं कि इसमें और एक्टर्स भी जा रहे हैं, काफी जो प्रतिनिधि हैं वो भी जा रहे हैं। और दोस्तों ये मनाई जा रही है 22 जनवरी को, जिसे हम बोलते हैं रामलला प्राण प्रतिष्ठा। कई राज्यों में 22 को अवकाश रहेगा, इस दिन छुट्टी मनाएंगे। केंद्र सरकार ने अपने प्रतिष्ठानों को 22 जनवरी को आधे दिन की छुट्टी देने का सर्कुलर जारी करा है। दोस्तों इसका एक सर्कुलर भी जारी हुआ है, जैसा कि आप साइड में चेक कर सकते हैं। हमारे डिपार्टमेंट के पास भी ये सर्कुलर आया है, जिसमें हम 22 तारीख को 2:30 के बाद जाएंगे, यानी आधे दिन की छुट्टी है हमारे लिए भी। जैसा आपको पता है हमारा जो डिपार्टमेंट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का है, तो हम भी 22 तारीख को 2:30 के बाद जाएंगे।
तो दोस्तों, ये सर्कुलर आपको मिला या नहीं मिला, अगर आप जॉब कर रहे हैं स्टेट में या फिर किसी सेंट्रल गवर्नमेंट में, क्योंकि 22 तारीख को आपकी छुट्टी भी हो सकती है और इस दिन आपका हाफ डे भी हो सकता है और इसका एक लेटर भी जारी हुआ है। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। हरियाणा ब्रेकिंग न्यूज की खबर। दोस्तों, एक खबर आई है हरियाणा ब्रेकिंग न्यूज की, जिसमें इन्होंने बताया है एट्थ सीपीसी की जगह नया फिटमेंट फैक्टर लागू होगा, पे मैट्रिक्स को रिवाइज या फिर नया फिटमेंट फैक्टर 3.68 या फिर 1.96 मिल सकता है। दोस्तों, ये खबर न्यूज में आई थी कि शायद भारत सरकार आपको एट सीपीसी ना देकर जो आपकी पे मैट्रिक्स है 7 सीपीसी की, उसको यहां पे रिवाइज कर दे ताकि आपकी pension बढ़ जाए, या फिर कोई नया फिटमेंट फैक्टर आपको मिल जाए, जैसे 2.57 की जगह 3.68 या फिर 1.96। तो इसके आधार पे ये न्यूज आई है हरियाणा ब्रेकिंग न्यूज की तरफ से कि आपको 8 सीपीसी की जगह कुछ और फायदा मिल जाए, जैसे फिटमेंट फैक्टर या 7 सीपीसी की पे मैट्रिक्स रिवाइज हो जाए, ताकि आपको बढ़ोतरी मिल जाए pension पे। चलते हैं दोस्तों अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। जी बिजनेस की खबर। अब दोस्तों जी बिजनेस की भी खबर आई है,
51% आपका डीए पहुंचेगा।
31 जनवरी को दिसंबर का एआईसीपीएन का आंकड़ा आएगा। 31 जनवरी को नवंबर तक 49.68% आपका डीएडीआर है। जैसा आपको पता है अभी दिसंबर का एआईसीपीएन का जो आंकड़ा है वो आपको 31 जनवरी को मिलेगा,
तो दोस्तों इसमें आपका डीए 51% भी पहुंच सकता है।
ऐसा बताया है जी बिजनेस न्यूज की खबर ने। लेकिन दोस्तों ये ज्यादातर आपका 50% तो आएगा ही, 50% तो आपका पहुंच ही रहा है, और डिक्लेयर भी आपका 4% हो सकता है भारत सरकार के द्वारा। बाकी 51 पहुंचे, 52 पहुंचे, वो आंकड़ों पर डिपेंड करेगा जो अभी 31 जनवरी को आपका आंकड़ा मिलेगा दिसंबर का। तो दोस्तों ये दो खबर थी, एक तो जी बिजनेस की और दूसरी थी हरियाणा ब्रेकिंग न्यूज की। तो दोस्तों ये कुछ इंफॉर्मेशन थी आपके लिए। आई होप सारी चीजें आप अच्छे से समझ गए होंगे। कुछ और आपको पूछना हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.